Alright guys, at this point हमारा जो ब्लॉग है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट है। हमने काफ़ी चीज़ें करी यहाँ पर। अभी यहाँ पर मैं एक चीज़ करना चाहता हूँ कि मैं अपनी सारी की सारी ये जो मैंने डेटाबेस के अंदर चीज़ें बनाई हैं, बाय the way पहले जैम स्टार्ट कर लेते हैं, मैंने जैम बंद कर दिया था और ये सारी फालतू टैब्स भी बंद कर देते हैं। रिलोड करता हूँ इस चीज़ को और हाँ सब कुछ सही है। तो यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हो कि डेटाबेस को पूरा का पूरा क्लीन करके एक बार और ट्राई कर सकते हो चीज़ें। लेकिन मैं भी यहाँ पर क्या करना चाहता हूँ कि कैटेगरीज में यहाँ पर हमारी जो ये कैटेगरीज है ये देखना चाहता हूँ। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम है, वो ये है कि जब कैटेगरीज बहुत बढ़ जाएंगी, पंद्रह बीस या फिर सौ के करीब चली गई कैटेगरीज अगर, तो आप लोगों को यहाँ पर ड्रॉप डाउन में प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। लेकिन उस चीज़ को आप एड्रेस कर सकते हो टॉप फाइव कैटेगरीज और इसका नाम कैटेगरीज हटाकर टॉप कैटेगरीज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर अभी करूँगा क्या, header dot P H P के अंदर जाऊँगा और जहाँ पर मैंने कैटेगरीज लिखा हुआ है उसको मैं कर दूँगा टॉप कैटेगरीज। तो मैं टॉप कैटेगरीज करके जो शुरू की पांच कैटेगरीज हैं वो ले लूँगा। तो मैं इसको रिलोड कर दूँ, टॉप कैटेगरीज आ गया यहाँ पर। और कैटेगरीज को मैं लेने के लिए सिंपली लिखूँगा सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कैटेगरीज। और अभी के लिए मैं सारी ले रहा हूँ, but I just wanted to give you a heads up कि अगर आप लोगों को मान लो टॉप तीन, टॉप चार, टॉप पाँच लेनी कैटेगरीज तो आप वो ले सकते हो, ठीक है। तो मैंने कॉपी किया इसको, मैं भी स्टार ले रहा हूँ और यहाँ पर मैं इतना करूँगा और ये करने के बाद मैं यहाँ पर एक सीक्वल लिखूँगा, ठीक है। वो सीक्वल क्या होगी, मैं बस ये कहूँगा कि भाई देखो ऐसा है, आ, एक तो ये कर दो, एक तो इसको एको कर दो, तो ये एक एको चल रहा है, इतना मैंने एको कराया और उसके बाद इसको मैं एको करूँगा, ये जो ए चल रहे हैं इसके अंदर, और मैं ये डिवाइडर यहाँ पर नहीं डालना चाहता अभी इस पॉइंट पर, मैं हटा दूंगा ये डिवाइडर, ठीक है। और यहाँ पर एक और एको मैं कर देता हूँ, एको, ये अपना इंडिपेंडेंट एको है नीचे वाला, ये वाला एको मुझे यहाँ पर एक सीक्वल क्वेरी रख के चलाना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा dollar SQL is equal to, और ये मैं पेस्ट कर दूंगा यहाँ पर ये सीक्वल क्वेरी। और सीक्वल क्वेरी तो हमने कई जगह पर चलाई है इस पूरी की पूरी वेबसाइट में। तो यहाँ पर देखो ये तो इंसर्ट चलाई है, अगर मैंने कहीं पर सेलेक्ट क्वेरी चलाई है तो ये रही वो। तो सिंपली वहीं से मैं उठाऊंगा इस चीज़ को। और वैसे तो याद है अभी, बट हाँ यार अपने ही कोड से इधर उधर से रेफरेंस लेना पड़ जाता है कभी कभी, क्योंकि चीज़ें याद रहती भी नहीं है और रहना मतलब एक्सपेक्टेशन नहीं होनी भी नहीं चाहिए आप लोग की कि आप याद रखें। रह रही है तो अच्छी बात है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है, अगर रह रही है तो नथिंग बेटर देन that. तो यहाँ पर मैंने इस तरह से ये किया वाइल के अंदर लगा कर। अब मैं क्या करूँगा कि सेलेक्ट स्टार ना करके मैं सिर्फ कैटेगरी का नाम यहाँ पर लिखूँगा। मैं कहूँगा सिर्फ मुझे कैटेगरी नेम दे दो, उतना काफ़ी है। कैटेगरी अंडरस्कोर नेम, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि ये जो एक्शन वगैरह लिखा हुआ है यहाँ पर कैटेगरी नेम लिख दूंगा। तो मैं लिखूँगा यहाँ पर एको, और यहाँ पर इस तरह से सिंगल कोट लगाऊंगा, सेमी कॉलन लगाऊंगा, इसको हटाऊंगा यहाँ से। और यहाँ पर मैं क्या लिखूँगा, यहाँ पर मैं लिख दूंगा डॉलर कैट करके लिख देता हूँ। और हाँ मुझे यूज़ करना पड़ेगा स्ट्रिंग कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर, और ये डॉलर कैट भी ऑब्वियसली बनाना पड़ेगा, या फिर एक काम करते हैं डायरेक्टली यूज़ करते हैं रो और वहाँ पर ये चीज़ कैटेगरी नेम, और मेरे हिसाब से ये चीज़ कर देगी काम। क्या हम डेटाबेस से कनेक्टेड हैं बाय द वे, ये चीज़ मुझे देखनी है। क्या मैंने डेटाबेस से कनेक्ट भी किया है? नहीं किया मैंने डेटाबेस से कनेक्ट। तो हाँ, अब हमें डेटाबेस से कनेक्शन बनाना पड़ेगा, जो डीबी कनेक्ट है उसको डालना पड़ेगा हेडर के भी ऊपर। तो क्या मैंने ऐसा किया है? नहीं, मैंने नहीं किया है। तो देखो मैं दिखाता हूँ कि ये प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। मैं सेव करूँ अगर इसको और रिलोड करूँ तो ये प्रॉब्लम एक आएगी, वो बोलेगा कि यार कनेक्शन तो बना ही नहीं है। तो यहाँ पर देखो टॉप कैटेगरी में एरर्स आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन मैं अगर यहाँ पर आप लोगों को दिखाऊं कि अगर मैं जो डीबी कनेक्ट है उसको हेडर के ऊपर डाल दूं तो मेरा कनेक्शन सक्सेसफुली बन जाएगा और उसके बाद मैं एरर एक्सपेक्ट नहीं करूँगा। देखो यहाँ पर सारी कैटेगरीज आ गई हैं। अच्छा, एच आर एफ में क्या देना चाहोगे इसके? Slash forum slash thread list और कैट I D भी देनी पड़ेगी। तो एच आर एफ में क्योंकि मुझे ये चीज़ देनी है, एच आर एफ में क्योंकि मुझे ये चीज़ देनी है, मैं क्या करूँगा, अब मुझे यहाँ पर कैट I D भी चाहिए होगी, समझ रहे हो आप लोग। मैं यहाँ पर कैटेगरी नेम और कैटेगरी आईडी भी ले लेता हूँ, कैट अंडरस्कोर आईडी भी ले लेता हूँ, और यहाँ पर मैं H R F is equal to इस तरह से डाल देता हूँ, थ्रेड I D ये कैट I D dollar I D कर देता हूँ उसको, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा कुछ इस तरह से और लिख दूँगा यहाँ पर dollar cat underscore I D, ठीक है। और हाँ यार, यहाँ पर स्ट्रिंग कॉन्कैटिनेशन यूज़ करना पड़ेगा कुछ इस तरह से, और उसके बाद यहाँ पर डॉट लगाकर ऐसे करना पड़ेगा इसको। तो मैं यहाँ पर जो है स्ट्रिंग कॉन्कैटिनेशन कभी-कभी क्या होता है कि दिक्कत हो जाती है, यूज़ नहीं कर पाते हैं। आ, लेकिन मैं ये बोलूँगा कि यार आप स्ट्रिंग्स को अलग-अलग कर लिया करो। जैसे आपने ऐसे कर दिया, फिर उसके बाद कैट आईडी, फिर उसके बाद आपने ऐसे किया, फिर मेरे हिसाब से प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन हो रही है अगर, तो आप लोग जो है यूज़ टू हो जाओगे धीरे धीरे। इसको देखो कैसे क्या करना है। अभी यहाँ पर वापस से मुझे एरर मिलने लग गया, क्या कह रहा है, अनडिफाइंड वेरिएबल कॉन, ओके। तो ये कह रहा है अनडिफाइंड वेरिएबल कॉन, तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम आ रही है। क्या प्रॉब्लम आ रही है? अच्छा, होम पेज पर शायद ये बिल्कुल ठीक है। होम पेज पर मुझे कैटेगरीज मिल रही है, नहीं मिल रही है। Expect parameter one to be result boolean given, तो यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गई है। क्या गड़बड़ हुई है ये मैं देख रहा हूँ। अभी तो आ गई थी कैटेगरीज हमारी। There is something wrong somewhere, जो कि हमें देखना है कहाँ पर। कौन लिखा, सीक्वल लिखा, सब कुछ लिखा। और यहाँ पर जो मेरा डीबी कनेक्ट है उस पेज को भी देख लेता हूँ मैं, उसके अंदर मैंने क्या लिखा है, कौन ही लिखा है। आई थिंक सब कुछ ठीक है, सीक्वल सर्वर भी चल रहा है। कहाँ मैंने कुछ गड़बड़ करी है क्या? डॉलर रिजल्ट मैंने डाला यहाँ पर, उसके बाद मैंने ये किया इस तरह से dollar cat underscore I D, okay. तो मैंने कैट अंडरस्कोर I D ऐसे नहीं लिखना है, मुझे ये, ये लिखना है, ऐसे रो कैट I D लिखना है। तो यहाँ पर मैंने एक गलती कर दी, कैट अंडरस्कोर I D लिखना है यहाँ पर।
सेव किया, रिलोड, और यहाँ पर ये कह रहा है कि लाइन नंबर 26 में dollar row is equal to my S Q I fetch A S S O C जो है वो काम नहीं कर रहा है। बट ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? मैंने कुछ गड़बड़ कर दी क्या यहाँ पर? मैंने यहाँ पर सिंगल कोट लगाया, ये सिंगल कोट यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, फिर रो कैट I D, उसके बाद मैंने इसको इस तरह से बंद भी किया, सब कुछ मैंने किया है, उसके बाद भी यहाँ पर मुझे एरर मिल रहा है। ज़रूर कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं गड़बड़ मैंने करी है। रो इज़ इक्वल टू ये किया मैंने, और ये कह रहा है fetch A S S O C को ऐसे नहीं करते हैं, तो मैंने एग्जैक्टली यहाँ से इसको उठाया है, तो पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है। तो मैं इसको कोशिश कर रहा हूँ ढूँढने की कि क्या दिक्कत है। तो दिक्कत ये है कि यहाँ पर कैटेगरी आईडी है, लेकिन मैंने क्या किया, मैंने कैट लिख दिया यहाँ पर, तो ये गड़बड़ मैंने करी है। तो इसको ज़रा ठीक कर लेता हूँ मैं, कैटेगरी कर लेता हूँ इसको पूरा, और ऑल्ट दबाकर कुछ इस तरह से करूँगा, इस तरह से कैटेगरी आईडी। तो बेसिकली ये आ, रन नहीं करेगा अगर आप लोगों ने सही से नहीं दिया। I think this should fix it. हाँ कर दिया फिक्स इसने। JavaScript में मैं गया, टॉप कैटेगरीज, वापस से प्रॉब्लम ट्वेंटी फिफ्थ लाइन में कह रहा है कि अनडिफाइंड वेरिएबल कॉन, तो thread list dot P H P में ही प्रॉब्लम आ रही है। I think thread list और थ्रेड डॉट पी एच पी में भी मुझे ये चीज़ फिक्स करनी पड़ेगी। जो थ्रेड लिस्ट है उसमें ऊपर जाकर मुझे जो मेरा डी बी कनेक्ट है उसको ऊपर करना पड़ेगा। सिमिलरली थ्रेड में भी ये काम करना पड़ेगा मुझे, थ्रेड डॉट पी एच पी में भी मुझे डी बी कनेक्ट को ऊपर करना पड़ेगा। सेव करूँगा इसको मैं, और ये अनटाइटल फाइल कैसे बन गई इसको बंद करता हूँ। और यहाँ पर मेरी सारी की सारी फाइल्स में मैंने काम कर दिया है। और कॉन्टैक्ट और अबाउट तो मैंने आपको होमवर्क दे रखा है बनाने के लिए, वो आपका काम है बनाना, मैं नहीं बनाऊंगा, ठीक है, वो आप बनाओगे। मैंने काफ़ी बना लिया, अब आप बनाओ थोड़ा बहुत और मुझे भी दिखाओ। और यहाँ पर देखो सब कुछ सही सही चल रहा है, JavaScript की कैटेगरी में आ गए हम लोग। तो आप लोग यहाँ पर क्या कर सकते हो, लिमिट कर सकते हो, तो लिमिट यूज़ कर सकते हो सीक्वल में। तो अगर आप लोग यहाँ पर लिमिट इन सीक्वल लिखो तो सीक्वल में एक लिमिट होता है, अगर मैंने आप लोगों को पहले नहीं बताया हो तो। तो लिमिट क्लॉज से क्या होता है, सिंपली आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट टॉप थ्री कर सकते हो, या फिर आप लोग एंड में लिमिट थ्री लिमिट फाइव लगा सकते हो। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिमिट थ्री लगा दूंगा, कहाँ पर, यहाँ पर लगा दूंगा लिमिट थ्री। अब आप लोग सोचोगे कि ब्रेक कर देंगे इस वाइल लूप को, ऐसा मत करना, क्योंकि अगर आप लिमिट करोगे ना तो क्या होगा कि सिर्फ तीन आएंगे। तो यहाँ पर अगर मैं लिख दूँ लिमिट, लिमिट थ्री कर दूँ, जैसे मान लो लिमिट थ्री किया मैंने यहाँ पर, सेव किया इसको, तो अभी देखो यहाँ पर कितने आ रहे हैं, एक दो तीन चार आ रहे हैं। रिलोड करूँगा तो देखो तीन आ रहे हैं सिर्फ। तो आप लिमिट कर सकते हो। तो अगर चार हज़ार भी कैटेगरीज बना दिया आपके पेज पे किसी ने, ऐसा नहीं होगा कि कोई क्लिक कर रहा है इस ड्रॉप डाउन में और वो नीचे तक पूरा गिर गया या फिर ब्रेक हो गई वेबसाइट, ऐसा नहीं होगा, और आप चाहते भी नहीं हो कि ऐसा हो। सो अभी जो है बिल्कुल सब कुछ सही चल रहा है। और एक काम और मैं प्लान करने की सोच रहा हूँ, सर्च बनाऊंगा, और आप लोग अगर कमेंट करोगे नीचे तो ज़रूर हम लोग सर्च बनाएंगे। लेकिन अभी मैंने गलती से क्लिक कर दिया मैप्स में, कोई बात नहीं। I discuss के होम पर आए, सब कुछ सही चल रहा है, ऑल राइट रिजर्व, बढ़िया। कॉन्टैक्ट पेज बनाने का काम आपका है, अबाउट बनाने का आपका है। लेकिन हाँ, मैं एक काम कर सकता हूँ, गेट बूटस्ट्रैप डॉट कॉम से एक काम जो कि मतलब जिसको करने में मुझे आलस बिल्कुल नहीं आ रहा है, वो ये है कि मैं यहाँ पर फॉर्म में जाकर, कहाँ गया फॉर्म्स, एक फॉर्म बेसिक सा कॉपी कर लेता हूँ, ये वाला कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसको आप अपने हिसाब से जो है स्टाइल कर लेना और देख लेना कैसे आप लोग करोगे। मैं सिंपली कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, ज़्यादा मैं मेहनत नहीं कर रहा हूँ। डिव डॉट कंटेनर लगाया मैंने और इसको मैंने सेव किया, इतना करना पड़ा बस मुझे, और यहाँ पर मेरा फॉर्म आ गया। और हाँ, मुझे मालूम है कि मैं बड़े आराम से यहाँ पर एच वन लिख कर कॉन्टैक्ट अस लिख सकता हूँ, कॉन्टैक्ट अस, और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर एक मार्जिन दे सकता हूँ तीन की, ये भी मैं जानता हूँ। ये भी मैं जानता हूँ कि मैं क्लास इज़ इक्वल टू यहाँ पर इसको टेक्स्ट सेंटर दूंगा तो ये सेंटर में आ जाएगा। तो हाँ, वो सब चीज़ें भी कर लेना, अब मुझे पता है आप लोग जो है वो सब चीज़ें भी कर लोगे। और उसी के साथ साथ तो सी एस एस ऐड करके इसकी जो मिनिमम हाइट है वो दे देना, जैसे कि मैं आप लोग को दिखाता हूँ। या तो यहाँ पर एक स्टाइल टैग लगा लेना और आप कहना कि भाई जो बॉडी है उसकी मिन हाइट जो है उसको कर दो कितना, हंड्रेड वी एच, ठीक है। और ये करोगे अगर तो आ, यहाँ पर बॉडी की मिन हाइट हंड्रेड वी एच नहीं हुई लगता है मैंने इसको, आ, okay min height is hundred V H, ये काम नहीं कर रहा है, क्यों नहीं कर रहा है ये काम? आ, ओके, तो देखते हैं ये काम क्यों नहीं कर रहा है। यहाँ पर मुझे इसको करना पड़ेगा डीबग, डीबग, ओके। तो यहाँ पर कंटेनर फ्लूइड है, ये ये कंटेनर फ्लूइड है। तो गड़बड़ ये है कि जो कंटेनर है मेरा, मुझे कंटेनर को देना पड़ेगा। तो मेरा जो पहला कंटेनर है, मैं एक काम करता हूँ, ये ना करके डॉट कंटेनर को देता हूँ, ये कंटेनर, कंटेनर, कंटेनर को देता हूँ ये। और अगर मैं कंटेनर को दूंगा तो हो गया फिक्स, अभी नीचे आ चुका है मेरा ये जो था। हाँ, इसको थोड़ा अस्सी वगैरह कर दो क्योंकि ऊपर हमारा हेडर भी है ना, तो उसकी वजह से भी आ रहा है थोड़ा। तो हाँ, अभी थोड़ा ठीक लग रहा है, अस्सी नहीं पिचासी करके देखता हूँ, इसको सेट कर दो आप, और ये सब तो आप कर ही लोगे, वरना और भी तरीके इन सब काम को करने का और तरीके भी होते हैं। यहाँ पर फॉर्म थोड़ा बढ़ा दोगे, ऊपर इमेज लगा दोगे तब भी हो जाएगा, ठीक है। तो डिज़ाइनिंग का पूरा कोर्स बना रखा है वेब डेवलपमेंट पर, आप लोग वहाँ जाकर देख सकते हो। लेकिन यहाँ पर मैं कोशिश यही करता हूँ कि ना करूँ इन सब चीज़ों को डिस्कस, क्योंकि यहाँ पर मैं कंसर्न्स को सेपरेटेड रखना चाहता हूँ। जो वेब डेवलपमेंट वाली चीज़ें हैं उसको वेब डेवलपमेंट वाली playlist में, और उसी के साथ साथ जो चीज़ें सिर्फ पी एच पी रिलेटेड है उनको मैं पी एच पी में रखना चाहता हूँ। मिक्सअप हो जाती हैं चीज़ें, तो जो एक्सपेक्टेशन लेकर आते हैं लोग अगर पी एच पी सीखने आ रहे हैं तो वो नहीं चाहेंगे कि उनको ज़्यादा वेब डेवलपमेंट पर वो किया जाए। सो आई होप कि आप लोग इस चीज़ को समझ गए होंगे और ये सारी की सारी चीज़ें आप सेट कर लेना। यहाँ पर एक बटन भी लगा देता हूँ, वैसे आप लगा लोगे मुझे पता है, और बूटस्ट्रैप में अब आप भी कंफर्टेबल यार हो गए होगे, हाँ बोल देना, ना मत बोलना प्लीज़। मुझे अच्छा लगेगा अगर आप लोग मुझे बताओगे नीचे कमेंट में कि अब हाँ हम भी बूटस्ट्रैप में कंफर्टेबल हो गए। B T N, B T N secondary नहीं प्राइमरी, ब्लू कलर का जो बटन होता है उसको मैं सबमिट लिख दूंगा यहाँ पर और आ जाएगा नो सरप्राइजेस, ठीक है। इनफैक्ट ग्रीन रखना चाहिए था मुझे, तो माय मिस्टेक, सक्सेस।
और ये सब चीज़ों में ज़्यादा टाइम मैं ना ही कहूँ तो अच्छा रहेगा। मैंने ऑलरेडी खा लिया है इनफैक्ट बहुत सारा टाइम आप लोगों का। बट आई होप कि कम से कम यूज़फुल रहा होगा कि यार कॉन्टैक्ट फॉर्म इतना कर दिया। अब सिंपली आपको क्या करना है सेम चीज़ करना जो कि यहाँ पर थ्रेड लिस्ट में करी थी हमने, ठीक है? जैसे कि ये फॉर्म में हमने सर्वर रिक्वेस्ट यूआरआई को सबमिट कराया था तो सबमिट कराना इसी को, यहाँ पर एक पीएचपी ब्लॉक बनाना और सेव कर देना डेटाबेस में, जहाँ भी एक टेबल बना देना कॉन्टैक्ट की आई थिंक बना रखी है हमने ऑलरेडी कॉन्टैक्ट की नहीं बनाई है, बना लेना, जो जो इन्फॉर्मेशन लेनी है वो ले लेना, ठीक है? टॉप कैटेगरीज में यहाँ पर कॉन्टैक्ट डॉट पी में प्रॉब्लम आ रही है और कॉन्टैक्ट डॉट पी में प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि हमने इसमें डेटाबेस कनेक्शन की जो आ, हमारी इंक्लूड है वो नहीं लगाई है। तो यहाँ पर जो D B connect dot P H P है ये आना चाहिए यहाँ पर और वो header dot P H P के ऊपर आएगा। तो header dot P H P के ऊपर इसको रख दूँगा तो ये भी चलने लगेगा। तो कोई चीज़ रॉकेट साइंस नहीं है, आराम से आप लोग डीबग कर सकते हो। और आजकल तो यार इतना सही है सब कुछ। पहले तो मैं आप लोगों को गाइड कर रहा हूँ, आई होप कि आप लोगों को उतना ही काफ़ी हेल्पफुल लग रहा होगा, लेकिन उसके बाद भी फंसते हो अगर आप तो एक कोई चीज़ है गूगल सर्च, टैब खोली डाल दिया बुरा एरर, कुछ ना कुछ आएगा। मोस्ट ऑफ द केसेस में ये चीज़ सॉल्व कर देती है, लेकिन उसके बाद भी जो एरर मैसेज है आजकल बहुत अच्छा हो गया, क्योंकि ये सारी लैंग्वेजेस वगैरह ये काफ़ी इवॉल्व करके यहाँ तक पहुँची हैं। जो पी एच पी दस बीस साल पहले हुआ करती थी वो पी एच पी अब काफ़ी मेच्योर पी एच पी है, और वो जो एरर आते हैं वो बहुत ही अपने आप को बहुत ही स्पेसिफिक करके बताते हैं कि यार ये दिक्कत है और ये ऐसे ठीक हो सकती है। एरर मैसेज आजकल ऐसे बनाए जाते हैं कि वहीं के वहीं पता चल जाए क्या दिक्कत है और किस तरह से वो एरर मैसेज जो है सॉल्व किया जा सकता है। तो ये लोग काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस का डेवलपमेंट मुझे काफ़ी इम्प्रेस करता है कि यार कैसे इतने मज़ेदार अंदाज़ में ये लोग एरर देते हैं कि यार देखते ही सॉल्व हो जाता है। काफ़ी बार मैं ये सोचता हूँ। तो यहाँ पर एक पोस्टिंग कमेंट लिखता हूँ, आई होप कुछ मिसिंग नहीं है। अब हाँ, एक बात मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ आप लोगों को, छोटी मोटी ग्लिचेस अगर आप ये बनाते हो, जैसे कि मैंने ये बनाया, ये ब्लॉग बनाया, जो भी कह लो आप फोरम कह लो, ये बनाया, यहाँ पर क्या होता है ना कि कभी-कभी छोटी मोटी कोई ग्लिच, कोई प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। जैसे कि हो सकता है कि टाइटल बड़ा हो अगर तो कोई प्रॉब्लम आ जाए या फिर कट जाए, हो सकता है मैंने नंबर ऑफ़ कैरेक्टर्स यहाँ पर थोड़े गड़बड़ ले लिए हों, थोड़े कम ले लिए हों किसी कमेंट के लिए, तो वो सारी छोटी छोटी ग्लिचेस आती हैं और उनको आप लोगों को इम्प्रूव करना रहता है, ठीक है। तो एक बार में मैंने एक बार में बना दिया यहाँ पर, ऐसा नहीं है कि एकदम परफेक्ट बन जाएगा। मैंने टेंसरफ्लो का एग्जाम्पल लेके दिया था आपको पिछले वीडियो में। सो ये सारी चीज़ें आप इंक्रीमेंटली कर सकते हो, लेकिन हाँ एक एमवीपी बन गया। एमवीपी क्या है? मिनिमम वायबल प्रोडक्ट। इसको आप लोग यूज़ कर सकते हो, इसको आप लोग आगे बढ़ा सकते हो। उसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोग अगर कोई और फंक्शनैलिटी ऐड करना चाहते हो तो वो कर सकते हो। एंड आई होप कि यूज़फुल रह रहा होगा आप लोगों के लिए ये सब चीज़ें। हाँ, अभी सर्च हमने नहीं बनाई है, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना अगर सर्च बनानी है तो, या अगर आप लोग को लगता है आप खुद कर लोगे तो दैट इज़ ऑल्सो फाइन. मैं आगे बढ़ूंगा और टॉपिक्स को लेकर, लेकिन अगर एक वीडियो चाहिए क्विकली सर्च किस तरह डिस्प्ले कराने सर्च रिजल्ट्स, तो मुझे ज़रूर बता देना, ठीक है।
आई होप कि क्लियर हो गया होगा सब कुछ आप लोगों को। अगर आप लोगों ने ये पीएचपी की playlist अभी तक एक्सेस नहीं करी है तो इसको ज़रूर कर लेना एक्सेस। और उसी के साथ साथ आप लोगों को फ्रंट एंड वगैरह सीखना है तो मैंने वो भी वीडियोस में डालता हूँ, काफ़ी चीज़ें मैं डालता रहता हूँ। आप लोग अगर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएंगे तो आप लोगों को पता होगा मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। कुछ कुछ मैं बीच बीच में ऐसे वीडियोस भी डालता रहता हूँ जहाँ पर आप लोगों को मैं कुछ पर्सनल लाइफ से जो मैंने चीज़ें सीखी हैं वो बताता हूँ। तो आप लोग जो है सारे के सारे वीडियोस जो हैं जो कि मैं आप लोगों के लिए बनाता हूँ, काफ़ी मेहनत करके मैं बहुत कम लाता हूँ ऐसे डिस्कशंस वाले वीडियो जिसमें मैं बोर्ड पर डिस्कशन करता हूँ, बट हाँ जब बनाता हूँ तो उसमें काफ़ी चीज़ें होती हैं। तो जैसे कि fastest way to develop become a software developer हो गया, how to write a resume हो गया, ये सब चीज़ें आप लोग देखा करो क्योंकि इसमें मेरा एक्सपीरियंस भरा हुआ है। अब ये जो छोटी छोटी ट्रिक्स हैं मेरी, जनरेट डेटा साइंस रिपोर्ट्स, पाँच मिनट में वेबसाइट कैसे बनाएं। अब पाँच मिनट में वेबसाइट मैंने एक वीडियो बनाया था, अट्ठारह मिनट का वीडियो था वो, मैंने बोला था पाँच मिनट में बनाओ वेबसाइट। तो देखो जब मैं सिखा रहा हूँ आप लोगों को तो मैं टाइम लेके सिखाऊंगा ना, तो मुझे अट्ठारह मिनट लगेंगे सिखाने में। कोई भी काम अगर आपको मैं सिखा दूँ कि पाँच मिनट में आप कर पाओगे ये वीडियो देख के, तो उसका मतलब ये तो नहीं है ना कि वो वीडियो भी पाँच ही मिनट का होगा। तो मेरे पास कुछ कुछ कॉमेंट आई कि यार पाँच मिनट में बोल रहे हो, अट्ठारह मिनट का वीडियो है। तो यार आप अट्ठारह मिनट का वीडियो देखने के बाद अगर पाँच मिनट में वेबसाइट ना बना पाओ तब आप मुझे बोल सकते हो कि यार मैं नहीं सीख पाया। लेकिन अगर आप लोगों ने यहाँ पर अठारह मिनट का वीडियो देखा और आप वेबसाइट बना पा रहे हो तो दैट्स अ ह्यूज विन। अठारह मिनट में आपको एक इतनी बड़ी स्किल सीखने को मिल रही है, तो वो बातें वहाँ पर आ जाती हैं। बट हाँ यार, thanks for all the support, काफ़ी लोग सपोर्ट करते हैं और मैं आप लोगों का बहुत ज़्यादा थैंक यू करना चाहता हूँ सपोर्ट के लिए। इसी तरह बना के रखो और मैं कोर्सेज ड्रॉप करता रहूँगा, देसी तरीके में हम लोग पढ़ाई जो है करते रहेंगे इस तरह से और चीज़ें समझते रहेंगे। कोई ज़्यादा यहाँ पर प्रोफेशनलिज्म वगैरह मैं ओढ़ के नहीं बैठा हूँ, एकदम ब्रो टू ब्रो आप लोगों को सिखाऊंगा, खुल के सिखाऊंगा बिंदास एकदम, जैसे कि अभी तक सिखाता ही आ रहा हूँ। आई होप कि ये PHP की जो playlist है वो तो एक्सेस आपने कर ही ली होगी और आई होप कि आपको समझ में भी चीज़ें आ रही होंगी। ये सब चीज़ें कैसी लगी मुझे कमेंट में बताना और वीडियो लाइक ज़रूर कर देना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.